बोर्ड परीक्षा 2023 कक्षा ट्वेल्थ के टाईम टेबल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों आज की वीडियो में अपन कक्षा ट्वेल्थ का फुल टाईम टेबल के बारे में जानेंगे कि कौन सी डेट को कौन सा एग्ज़ाम होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक जरूर बना रहिए और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों rajasthan board द्वारा आपका कक्षा ट्वेल्थ का टाईम टेबल जारी कर दिया गया है 2023 बोर्ड एग्ज़ाम का। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए, जैसे कि ये फुल टाईम टेबल के बारे में अपन डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि आपके जो एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं वो 9 मार्च से स्टार्ट होने वाले हैं। तो 9 मार्च को मनोविज्ञान का पेपर होगा। कक्षा ट्वेल्थ का टाईम टेबल है ये। कक्षा टेंथ का भी जल्द से जल्द जारी हो जाएगा। जैसे ही कक्षा टेंथ का जारी होगा वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो दोस्तों इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। 9 मार्च को मनोविज्ञान का पेपर है। 10 मार्च की बात करते हैं तो लोक प्रशासन का पेपर होने वाला है। ऐसे ही 11 मार्च की बात करते हैं तो 11 मार्च को पर्यावरण विज्ञान का पेपर होने वाला है। 12 मार्च को बात करते हैं तो रविवार का अवकाश रहेगा। ऐसे ही 13 मार्च की बात करते हैं तो शारीरिक शिक्षा का पेपर होने वाला है। और 14 मार्च की बात करते हैं तो यहाँ पर कंठ संगीत, नृत्य, कथक, वाद्य संगीत, संगीत से संबंधित जो भी पेपर है वो होने वाले हैं। 15 मार्च की बात करते हैं तो 15 मार्च को आपको समाजशास्त्र का पेपर होने वाला है। दोस्तों वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए क्योंकि फुल टाईम टेबल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों स्ट्रीम के फुल टाईम टेबल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जो आपका सब्जेक्ट है वैसे स्टेप बाय स्टेप आपको उतारना है। कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए और आप जो भी आपका सब्जेक्ट है वो किस डेट को होने वाला है ज़रूर उतारते जाइए। 16 मार्च की बात करते हैं तो अवकाश रहेगा। 17 मार्च की बात करते हैं तो संस्कृत साहित्य और संस्कृत का पेपर होने वाला है। ऐसे ही दोस्तों बात करते हैं 18 मार्च की, तो 18 मार्च को अवकाश रहेगा। ऐसे ही 19 मार्च की बात करते हैं तो अवकाश रहने वाला है। ऐसे ही 20 मार्च की बात करते हैं तो यहाँ पे भूगोल, लेखाशास्त्र, भौतिक विज्ञान, फिजिक्स ती, चार तीनों का पेपर होने वाला है। 20 मार्च को भूगोल, लेखाशास्त्र, भौतिक विज्ञान, जिनके भी ये सब्जेक्ट है, ज्योग्राफी, लेखाशास्त्र और फिजिक्स, जिनके भी सब्जेक्ट है वो ज़रूर बीस, बीस मार्च को उनका पेपर। 21 मार्च की बात करते हैं तो 21 मार्च को कोई भी पेपर नहीं है। ऐसे ही 22 मार्च की बात करते हैं तो इंग्लिश का पेपर होने वाला है, इंग्लिश अनिवार्य का पेपर होने वाला है 22 मार्च को, तो सभी स्टूडेंट इसको नोट करें। 23 मार्च की बात करते हैं तो 23 मार्च को चेटीचंड अवकाश रहेगा। 24 मार्च की बात करते हैं तो 24 मार्च को आपका हिंदी का पेपर होने वाला है। दोस्तों बात करते हैं अगले 25 मार्च, 26 मार्च की, तो 25 और 26 मार्च को आपका अवकाश रहने वाला है।
सत्ताईस मार्च की बात करते हैं तो इतिहास, व्यवसाय अध्ययन, कृषि, रसायन विज्ञान, रसायन विज्ञान का, केमिस्ट्री का इनका पेपर होने वाला है। हिस्ट्री, बिजनेस स्टडी, इन सभी का आपका पेपर होने वाला है। अट्ठाईस मार्च की बात करते हैं तो अट्ठाईस मार्च को आपका अंग्रेजी साहित्य और टंकन लिपि हिंदी का पेपर होने वाला है। और दोस्तों टाइम की भी बात करते हैं, कितने बजे से टाइम रहने वाला है, तो यहाँ पर इसका टाइम नौ बजे से रहने वाला है, ठीक है। उनतीस मार्च और तीस मार्च का आपका अवकाश रहेगा। ऐसे ही दोस्तों इकतीस मार्च की बात करते हैं तो गणित का पेपर होने वाला है। एक अप्रैल की बात करते हैं तो एक अप्रैल को अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स, शीघ्र लिपि हिंदी, अंग्रेजी, कृषि, जीव विज्ञान, जीव विज्ञान का बायोलॉजी का पेपर होने वाला है। जिनके भी ये सब्जेक्ट है ज़रूर नोट करते जाइए दोस्तों, ये जिनके भी जो सब्जेक्ट है वो ज़रूर नोट करते जाइए। दो अप्रैल की बात करते हैं तो अवकाश रहने वाला है। ऐसे तीन अप्रैल की बात करते हैं तो कंप्यूटर साइंस यानी कंप्यूटर विज्ञान, इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिस का आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ऐसे ही चार अप्रैल को अवकाश रहेगा। ऐसे पाँच अप्रैल की बात करते हैं तो पाँच अप्रैल का आपका दर्शन शास्त्र, सामान्य विज्ञान का पेपर होने वाला है। ऐसे ही छः अप्रैल की बात करते हैं तो राजनीतिक विज्ञान, पॉलिटिकल साइंस, भू विज्ञान, कृषि विज्ञान का पेपर होने वाला है। सात अप्रैल की बात करते हैं तो अवकाश रहेगा। ऐसे ही आठ अप्रैल की बात करते हैं तो गृह विज्ञान का पेपर होने वाला है। दस अप्रैल की बात करते हैं तो हिंदी साहित्य, उर्दू साहित्य, सिंधी साहित्य, सभी साहित्य के पेपर होने वाले हैं, सभी सब्जेक्ट वाइज। ऐसे ही ग्यारह अप्रैल की बात करते हैं तो ग्यारह अप्रैल में चित्रकला पेंटिंग का पेपर होने वाला है। ऐसे दोस्तों बारह अप्रैल की बात करते हैं तो बारह अप्रैल में आपके ऑटोमोटिव, सौंदर्य, स्वास्थ्य, ये सारे जो सब्जेक्ट है वो उनका पेपर होने वाला है बारह अप्रैल को। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अब टाइम क्या रहने वाला है। आपका टाइम की बात करते हैं तो साढ़े आठ बजे से ग्यारह पैंतालीस तक का टाइम रहने वाला है। तो कक्षा ट्वेल्थ के जो भी स्टूडेंट है, जो भी आपके सब्जेक्ट है वो ज़रूर नोट कर लीजिए और उसी अनुसार आप तैयारी करिए। तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब।